My dear friends, today's promise verse is from Psalm 31, 23. मेरे दोस्तों, आज का प्रतिग्या वचन है, भजन सहिता अध्या 31, वचन 23. The Lord preserves those who are true to Him. यहोवा सचे लोगों की तो रक्षा करता है. Yes, my dear friends, as you are true to Him, God will protect you. हाँ दोस्तों, अगर आप उसके लिए सचे हैं, तो वो आपकी रक्षा ज़रूर करेगा. He will keep you safe. वो आपको सुरक्षित रखेगा. Yes, just like this verse, there was someone who shared the same story. हाँ, इसी वचन के जैसे ही हमें किसी ने यहाँ पर गवाही बताई है. This testimony was shared by Mr. Christie and his wife Shalini from Uti. यह गवाही बताई है Mr. Christie और उनकी पतनी Shalini ने उटी से. इन्होंने हमें गवाही भेजी है. They were married since 2009. इनकी शादी 2009 में हुई थी, 2009 में. And they said the first two years went by so well, they were so happy. उन्होंने कहा कि पहले दो सालों तक वो बहुत खुश थे, बहुत अच्छे थे. But then as time went by, people started asking, where is your baby? लेकिन जैसे जैसे समय बीता चला गया, लोग पूछने लगे कि आपका बच्चा कहा है? Have you conceived yet? क्या अब तक गर्भारन नहीं हुआ? And because of all these questions, they went to the doctor to see if anything was wrong. इन सारे सवालों के कारण वो डॉक्टर के पास गए कि क्या कही कुछ गर्भड़ी तो नहीं है, इसे जांचने गए. डॉक्टर ने कहा कि आपके शरीर में कुछ समस्या है, इसके कारण से गर्भधारना नहीं हो पा रही है. इस तरह कहा. और वो बहुत ही निराश हो गए, हताश हो गए, अपने आस-पास किसी को बता भी नहीं पा रहे थे. जब भी वो बाहर जाते थे, तो लोग इसी तरह उन्हें सवाल पूछते थे, वो निराश हो जाते थे. वो कहते थे कि आखिर तुम में क्या कमी है, अब तक कोई बच्चा क्यों नहीं हुआ, वो लोग इस कारण खुश भी नहीं रह पा रहे थे, जानते हैं. वो अपने दोस्तों या रिष्टेदारों के घरों में भी नहीं जा पा रहे थे. वो तो हर दिन आंसु बहाते थे. वो पूरी तरह से तूट गए थे. ऐसी पर सिती में वो बच्चिदा प्रेयर सेंटर कोई मतूर में आए. वहां पर वो दोनों रो रो कर आंसु बहा बहा कर प्रातना करने लगे. उन्होंने कहा प्रभू तू हमें अगर कोई संतान देगा तो उस संतान को हमा आए. उन्होंने परमेश्वर के सामने ये मनत मागी. वहां के प्रातनायोधोने भी आकर वहां पर रोरो कर प्रातना की. परमेश्वर ने उन्हों की प्रातना सुनी. दस साल पहले उनकी शादी हुई थी, अब पर मेश्व ने उन्हें एक सुन्दर सी बेटी देकर आशेशित किया उन्हें एक सुन्दर बेटी दी वो बड़े आनन्द के साथ जीजस कॉल्स प्रेयर मेटिंग में आए और उस बेटी को गोद में लेकर ईशू की गवाही देने लगे उन्होंने अपनी मनत को पुरा किया और परमेश्व ने उनका आधर किया हाँ दोस्तों, वो परमेश्वर के लिए सचे रहे और परमेश्वर ने उनकी रक्षा की उसने उनके नाम को बचाए रखा उनके भविश्य को आशिश्टी और परिवारिक जीवन को आशिश्टी इसी तरह से जब आप उसके लिए सचे रहते हैं परमेश्वर आपके नाम की रक्षा करेगा परमेश्वर आपके परिवारिक जीवन को सुरक्षित रखेगा परमेश्वर आपके वैपार यहाँ आपकी नोक्री को सुरक्षित रखेगा आपके शरीर की रक्षा करेगा परमेश्वर आपको हर एक कहानी से बचा कर सुरक्षित रखेगा आज से परमेश्वर आपको आशिश देगा, आप जिसका भी इंतजार कर रहे हैं, परमेश्वर आपको देगा क्योंकि आप उसके लिए सच्चे हैं तो आएए आज ही इस आशिश को ले लेते हैं और आप भी आनन से भर कर उसके नाम की गवाही देंगे, उसकी भलाई की गवाही देंगे आएए प्रातना करें रभु इस प्रोग्राम को देखने वाले सब के लिए प्रातना करती हूं आज शायद ये टूटे हुए हैं, आँसू बहा रहे हैं प्रभु क्योंकि ये कई सालों से अपनी आशिश के लिए इंतजार कर रहे हैं आज इनके लिए चमतकार कर प्रभु जैसे ये तेरे लिए इंतजार कर रहे हैं, तेरे लिए सचे हैं इनके जीवन को तू आशिश दे हर एक गर्व जो बच्चे की रह देख रहा है इन्हें तू आशिश दे हर एक रिदे जो चमतकार के लिए रह देख रहा है हर एक व्यक्ति जो नोक्री की रह देख रहा है इन्हें तू आशिश दे हर एक व्यक्ति जो अच्छे परिवारिक जीवन की रह देख रहा है इन्हें आशिश दे जो अच्छे भविश्य की रह देख रहा है इन सबको तू आशिश दे इन्हें आशिश देकर तू आज इनके लिए चमतकार कर इस आशिश के लिए धनेवाद आज ये चमतकार करने के लिए तरह धन्यवाद एशु के नाम में मांगते हूं आमेन प्रभू आपको आशिश दे